सब्सक्राइब जी बहुत बहुत तानवाल तो अडवी और दुनिया पर दे पंजाबियां रही बहुत बहुत तानवाल दला जी कॉंग्रेस पार्टी दी गाल करिये ता पंजाब दे विच टिक्टा वान्डू लेके कॉंग्रेस पार्टी विच का रॉला वदन नसर आ रहे है खास वरते जदो अपा पंजाब कॉंग्रेस दी गाल कार दिया है ता जड़ा एक अंधरूनी सरवेखन भी करवाया ग है तो की वे देख देओ आखिर केड़ी गल्दा वाड़ा सब तो जादा कॉंग्रेस पार्टी विच जड़ा हुन तक जो उमीदवारां दे नाम ते सही फैसला नहीं लापारी है कॉंग्रेस हाई कमार्ट की गाना चाहोगे सब ते हरजोजी कॉंग्रेस देवेच डिड़ी पहली सूची सीयो देवेच पंजाब तों हर्याने तों हिमाचल प्रदेश तों चंडिगर तों या राजस्तान तों किसे भी उमीदवार दे नाम दा एलान नहीं कीता गया और पिछले दो तिन दिना तों पंजाब देवेच कॉं द्रूनी सर्वेखन ने उना सर्वेखना तो बाद जिड़े सिटिंग मेंबर पार्लिमेंट ने उना नू टिक्टा देन दे उत्तेवी रिव्यू कीता जा रहा है पाव पड़ताल कीती जा रही है पड़चोल कीती जा रही है विचार वटंदरा कीता जा रहा है और एह हमे वाल है ते उस तो पहला उमीदवारां दे नावादा ऐलान हो जाना चाहिदा सी ते कॉंग्रस सिटिंग मेंबर पार्लिमेंट आ दियां टिक्टा भी पुनर विचार कर रही है खास्त और ते जिड़ा पंजाब दा संगठन है पंजाब दा संगठन भी हजे ये तै नहीं कर स किया कि असी केड़े उमीदवार दे नाव अगे वदन है और हजो जी मेरा अनुमानित सर्वे खने केंदा है कल दो तेन दिना तो मेडिया दे वेचे खाबरां चाल रही हैं सी और जिस तो बाद मैं एक अनुमानित सर्वे खन कीता टेलिफोनी कली बहुत सारे जेड़े पत परनीत कर वी कंगरस के कुल सथ ने परों सस्कतर ने पिबी परनीत कर और हमने दे उमीद है कि ओभीिजएपी जा सकते ने बीजएपी ज्वाइन कर सकते अन् कंगरस दे बचे 6 मेंबर पारलिमेंट तो केड़े केड़े ने पहला में दंग दा नाम लै था जी एस ओजला गुर्जीत सिंग ओजला अमरसर तों हाली दे वेचे पार्लिमेंट दे वेचे जड़ी गुर्जीत ओजला ने बहादरी दिखाई बीजेपी ने वी कॉंगरस ने वी सारिया पार्टिया ने उना नू थापड़ा दता सो गुर्जीत ओजले दा सन्मान भी कीता गया जड़ो पार्लिमेंट दे वेचे ओबहादरी दिखाई के वापस अमरसर आये सी सो गुर्जीत ओजला अमरसर तों मनीस तिवाडी सिरी ननपुर साहब तों जस्बीर सिंग डिमपा खडूर साहब तों रवनीद सिंग बिट्टू लो दे आना तों महम्मद सिदीक फरीद कोट हुन जड़े बीबी परनीद को रहा हुना दा जे ऐसी जिकर ना करिए ओ सस्पेंड़ ने बाकी छे मेंबर पार्लिमेंट आन दे विच्चों जो मेरा अनुमान तसर्वेखन केंदा है सो छेना दे विच्चों चार चेरे जहे नहीं कि तक गुर्जीत आजला है गुर्जीत आजला तों चंगा विकलप या चंगा बदल इस वक्त कॉंग्रस पार्टी को ले अमर सर्च नहीं है कोई शक नहीं नवजो सिंग सिदू बहुत वड़ा चेरा ने पर नवजो सिंग सिदू ने कल फिर एकवरी ट्वीट करके इनकार करदता कि यो चोन नहीं लड़नगे ना पट्याले तो ना कितो होर सो पार्लिमेंट दी चोनों नहीं लड़ रहा परवार नवजो सिदू दा हुन गुर्जीत आजला तों बेतर विकलप कॉंगरस पार्टी को ले फिलहाल अमर सर्च नहीं है हुने कॉंगरस दी घुटबाजी कह लिए के कॉंगरस दे विच एक तड़ा चौनदा है के असी ओपी सोनी होना नो अगे वदा ही और मैं एक वरी वेख दा मैं जे पुर्जाब दी कांगरस दे संगठन दा तजर्बा करा जो मैं देखिया पंगरस दा संगठन पिछले कुछ महीन ही आज जदो ता गाल लौं दी है नावजोष सिंग से दू दी ओ दो ता पंचाब दे कांगरस दा संगठन ने कठा हो जाना थै जदो नवजोफिंग से दो दिया रेलीआं चे रेलीआ tałो नी सी नवजोफिंग से दो दियां सदारन मीटिंगा सी होदे चे दस दास 15 1500 लोगँ कौन लगगे तक कॉंगरस दा सारा संगोद नबाद़ा रेलीए अबने. ते जदों आम आदमी पार्टी नड़ समझाओते दी गल चल रही सी ओदों कांगरस दा संगठन एक पासे वी सानू आम आदमी पार्टी नड़ समझाओते दी लोडनी पंजाब चांगरस पार्टी दी लहर है आम आदमी पार्टी दा एंटीं को मिल सी बहुत जादा है असी अपने दम ते चोना जितांगे सारिया ते हून तुसी स्थितियां वेखलो के हून जदो कांगरस दी हाई कमांड ने पंजाब दे संगठन दे कैन तो बार समझाओता नहीं कीता आम आदमी पार्टी ना ते आज हला ते ने के आज कांगरस दा संगठन ही तैनी कर पा रहा और कांगरस दा संगठन एकठा नहीं देख रहा उमीद वारां दे चोन नू लाएके और तुसी वेखो सिटिंग मेंबर पार्लिमेंट गुरजीत आजला दो वार दा जेतू और पार्लिमेंट चों बहादरी करके गुरजीत आजला जी बार आएने और हजे भी कांगरस पार्टी दा संगठन ये चोन दा है के गुरजीत आजला दी था क्यों ना किसे होर चेरे नू अगे ले आई है और मेरे नुमानत सर्वेखन मताबक गुरजीत आजला तो मजबूत कैंडिडेट फिलहाल किसे पार्टी को ले नहीं है ना कांगरस को ले है ना पार्टी जनता पार्टी को ले है बीजे पी देता पता ही नहीं उमीदवार केड़ा होगा ना आम आदमी पार्टी ने है जे पत्ते खोले ने ना श्रोमनी अकाली दल ने होथे अनिल जो सीदा नाम अगे वदा रहे है श्रोमनी अकाली दल पर कल्ला श्रोमनी अकाली दल उस्थितीच नहीं है और दूसरी गाल मैं सुन रहे हैं सी कॉंगरस दे कुछ लीडरा दी नारे बाजी जदो मीटिंग होई अमरसार दे वेच जदो इना दे प्रबारी योगंदर यादव जी भी उते गए के जी पार्टी जनता पार्टी दा मुकाबला करन लई हिंदू चेरा अमरसार चगे वदाओ और मेरा अनुमान तसर वेखने केंदा है हर्जोज जी के पूरा पंजाब जदो राजनीती दी गाल लौंदी है सारे तरमादा पंजाबी से अनुमान कार देने पर जदो राजनीती दी गाल लौंदी है ते पंजाबी कदे विए नहीं वेख दे के कैंडिडेट सिक है या हिं जना है उन जदो अटल भिहरी वाजपई पर दान-मन्तरी बने पूरा पंजाब होना दे नाल खड़ाई जदो डब्रम नमौन सिंग परदान-मन्तरी बने सारा पंजाब होना दे नाल खड़ाई और प्रकाबस सिंग बादल पँछे मौखमंतरी रहे वो एक सेकुलर चेड़ पंजाब छी रे इससे तरह नवजोस सिंग सिद्धू अमरसर तो तिन वार लगातार जिते 2004 च जिते 2007 जिते फिर 2009 जिते नवजोस सिंग सिद्धू सैकुलर च το लगातार जिते इससे तरह गुर्जी तो अजला एक सेकुलर चे रहा कोई कट्टडवादी छवी नहीं है उनना दी सो असल च जदो आसी पंजाब दी गाल कार देयां तुसी देखो संगरूर च सिमरंजी संग मान जिते बजुर्ग सिमरंजी संग मान जिते जड़ी एक वक्री सोच लेके चल देने पर उनना ने संगरूर दियां चोना दे वेच्छे उस मुद्दे नू नहीं सी उबा रहा उस सेकुलर बन के डेमोक्रेटिक तरीके नाल लोक तंतर च पर उसा राके सिमरंजी संग मान संगरूर तो चोन लड़ेते जटगे सो पंजाब चो सेकुलर चेरे जटदे ने ना की पंजाब चो हिंदू चेरा या सेक चेरा या मुसलिम चेरा या क्रिस्चिन चेरा जटदे सो इस करके कांगर्स कितों ना कितों बीजे पीतों एरिज भी कोई दो राएं नहीं है कि पारती जंता पार्टी ने एक वड़ा वाइदा पोरा किता है शिरी राम मंदर दे निरमान दा अओन शिरी राम मंदर भी सांजयist सारे आंदा अओन शिरी दरबार साब सारे तर्माली दरवाजे खुल लेने चार दरवाजे ने और श्री दरबार साब हर तरम दे लोक देख देने तो अनुजदो तुसी टेलेविजन ते कीर्टन देख देऊ श्रदालू सारे आए हूं देने इसे तरह श्री राम मंदर चाहर कोई जा रहे है तो तरम स्यासत दे नाल चोना दे विले लोक नहीं देख दे किस तरम दा उमीद वार नहीं देख दे ये तजर्बे एक हैं दे ने पिछले आंकडे एक हैं दे ने होन अमर सर्च गुर्जीत ओजला सेकुलर चेर है और कॉंग्रस पार्टी दा इक तड़ा सेकुलर चेरे नू छड़के वक्री मंगते अग्गे वाद रहे हैं और ये दा नुक्सान की नू है कॉंग्रस नू है देखो अगर गुर्जीत ओजले नू टिकट नहीं वी दन द ते मैं कुछ लोग का नू पुछा है अगर गुर्जीत ओजले नू टिकट नहीं वी दन दे ते अगला में नू ओथे मेंबर पार्लिमेंट गुर्जीत ओजला ही लगदा है फिर किसे ने भी गुर्जीत ओजले नू ले जाना है क्योंकि सारे नू चंगे सेकुलर दे लोड़ है बीजेपी नू भी लोड़ है आम आदमी पार्टी नू भी लोड़ है अकाली दल बीजेपी नू भी लोड़ है जे गट जोड़ भी हुंदा है तामी सो सिटिंग मेंबर पार्लिमेंट जी दे खराफ खलाफ कोई करप्शन दा इलजाम नी जी दे खलाफ कांगरस नो बार कड़न दी लोड़ा है देश नो अजाद करौन वाली पार्टी सिदू दे खलाफ पंजाब दा संगठन कठा हो ज़न दा है इन अमुद्यां ते कठे हों दी लोड़ा है कि जिडे जेतू कैंडिडेट ने असी उनना दा विरोध ना करिये इसे तरह मनीश्तिवाडी है मनीश्तिवाडी सेकुलर छवी सेकुलर चेरा शिरी नंदपुर साब तो जित्ते और मनीश्तिवाडी दा बदल कोई नी मनीश्तिवाडी ओ चेरा आज पंजाब चे कांगरस कोडे पामें तुसी मनीश्तिवाडी नू लुदे आने तो उतार लो ओ मुकाबले चे ने पामें तुसी मैं ये नहीं कहने दा किसे भी बारे की जित्तू कौन पर मैं अपना नू मान दा सरे हैं मनीश्तिवाडी दा बदल है नी लुदे आने अगर लो दे आने च मनीश्टिवाडी आजे किसे पार्टी विल लो आजे ते मनीश्टिवाडी तकडा चेर है। सुप्रीम कोड़ दे वकील ने इसे तरह जिस्बीर डिमपा ख़दूर साब मेनू नहीं लगदा कि कॉंग्रस पार्टी को ले कोई उस तो तकड़ा वकलब है इसे तरह फटगर साब डाक्टर अमर सिंग मेनू कोई बदल नहीं देख़दा कॉंग्रस को ले फिलहाल डाक्टर अमर सिंग तो मजबूत कैंडिडेट मेनू कोई नहीं देख़दा कॉंग्रस जे पक्कूं हुन रवनीद बिट्टू है लुद्यानेच हुन रवनीद जे मैं डॉक्टर अमर सिंग दी गल करा मनीश दिवाडी दी गल करा गुर्जीत आजले दी गल करा जे डिम्पा दी गल करिये ते चार मेंबर पार्लिमेंट ने जे मैं एक गल करला ते पंजाब चु कांगरस दे संगठन दा विरोध नवजोज सिंग से दूनाल रहे है ना गुर्जीत आजले दा नवजोज से दूनाल विरोध रहे है ना डिम्पा जी दा ना डॉक्टर अमर सिंग दा ना मनीश दिवाडी दा इस चारे मेंबर पार्लिमेंट लगातार नवजोज सिंग से दूनाल जेल च जाके भी मुलाकात कर दे रहे हैं और जिस दिन नवजोज सिंग से दू दी रहाई सी गुर्जीत आजला गेट ते खड़े सी उस दिन मैं आप मिले हैं इदा मतलब है कि ये सैकुलर चेरे ने तड़े भाजी आले नहीं हैं अगर मनीश दिवाडी चोन लड़ देने गुर्जीत आजला चोन लड़ देने डॉक्टर अमर सिंग चोन लड़ देने दिंपा चोन लड़ देने क्योंकि इमानदार चबी आले लिडर ने महम्मद सदीक जड़े फ्रीद कोट आले ने उन्हादी सरगर्मी भी बहुत जादा नहीं रही उन्हा बारे मैं बहुती गल किसे नाल कीती नहीं क्योंकि फ्रीद कोट तो महम्मद सदीक मेंबर पार्लिमेंट ने पर वो चंगे प्रसेद ने लोकां चोवी एह जी गाल ली पर जि मैं चार दी गाल करा गुजीत ओजला, मनीश तिवाडी, ढिंपा और डक्टर अमर सिंग मजूदा समेचे न चारा मेंबर पार्लिमेंट अन्दा बदल नहीं है और जो रिवनीत बिट्टू दी टिकट कटनी बड़ी आखी है एह हो सकत है कि राहूल गांदी रिवनीत बिट्टू होना नू कि तो होर लड़ा दिन क्योंकि राहूल गांदी दिन आलवी नेड़ता बहुत है रिवनीत बिट्टू दी जेडे दावेदार ने पंजाब चे कॉंग्रस दी प्रदानगी दे उन्हा जो रवनीद बिटू सब तो अग्या रवनीद बिटू भी अपार्थ पुशन आशू भी है ये दोवे लीडर प्रदानगी दे भी दावेदार ने होन याता राहूल गांदी ए मसला ने बेड़ साकता है रवनीद बिटू अड़ा मेनू लागता है पंजाब दा संगठन है गेड़ा ओवी इस पोजीशन च नहीं है के रवनीद बिटू दी टिकट काट दें क्योंकि हर्मन प्यारता रवनीद बिटू दी दूजिया पार्ट जड़ा मेरा अनुमान केंदा है बाकी सीटना दे उते जोर देंदी लोड़ा गुर्दास पुर्च पट्यालेतों बठिंडाच फिरोज पुर्च जिलंदर्च खास्ता हरते और जिलंदर्च चरंजीत चन्नी हुन एवी एक बड़ी वचित्तर स्थिती है के कल परसों करता पुर्च जिलंदर्च जिलंदर्च वड़े दावेदार ने और मेरे कुले एथो तक भी खबरा ने के जिलंदर्च कांगरस दा इक पुराणा वड़ा दिगज आगू अगर नजरंदाज कीता गया उँ अगू भी त्यार है फुल डमांड है उस अगू दी भी मैं नाम नहीं लेंदा प्राणा कंगरस दा अगू तकडा अगू वड़ा अगू ओ भी त्यार बेठा है फिर जे कंगरस ने नजरंदाज कीता कई पासे हो सद्दें ने पर अगर गल चोन जाबते तो अगे निकल गी कि चोन जाबता लगण तो बाद फैसले होनगे तो कॉंगरस स्थिती odpow हिँदनी जाने है मेरा अनुमारत सर्वेखन सी पहला पर जिडियां ताजा स्थितियां ने क्योंकि हजे चोन जापता नी लगया हजे अनुमान लगाए जा सकते ने अज मेरा है मनना है कि जेड़े चार मेंबर पार्लिमेंट ने ये बेटर उमीद वार इस वक्त कॉंगरस को लेने देड़े मुकाबलेच ने सो कॉंगरस हाल दी करी मेननू चार सीटना ते मुकाबलेच देख रही है बाकी अकाली पाजबा गठे जोड हुदायां ते की स्थिती बन दीया आमादमी पार्टी जदो केंडिडेट अनौंस कर दीया की स्थिती बन दीया एप विख देखनारी गल रहीगी डला जे की है वी ग़ला है कि आमादमी पार्टी ने इसे करके अपने उमीद्वारान देना दी जड़ी एनाॉंसमेंट रोग दिती है क्योंकि किते था हा मादमी पार्टी वो लोई किया जारें ऐसी के फरवरी दे महीनों वी چी और अपने पंजाब दे जड़े उमीद्वार आझार ने जिना ने चोड लड़नी है उनना दे नामादा ऐलान किता जा जूके है तो की कहो गई ना सारी है सित्या लुब एग दे होया हर्जोच जी आम आदमी पार्टी ने रहलीयां चक्या सी कि असी फरवरीच अपने उमीदवारां दे नामादा ऐलान कारतां गे आम आदमी पार्टी इंडिया गठ बंदन देवेच सब तो पहला मांग करनवाली पार्टी सी के जल्द तो जल्द उमीदवारां दे नामादा ऐलान किता जावे और आम आदमी पार्टी ने गोआच सब तो पहला उमीदवार ऐलाने दिल्ली ते कुरक्षेतरा देवे चवी उनने आपना उमीदवारे लाने दिल्ली चटा चोन परचार भी शुरू करता और कल हर्याणे चवी पगवंतमान ने चोन ब्यान दी शुरूआत करती अज़ गल रहेगी पंजाब दी पंजाब च आम आदमी पार्टी बहुत सोच समझ की अगे वाद रही है आम आदमी पार्टी को ले पहली लिस्ट तेरां दे तेरां केंडिडेट न दी त्यार है पगवंतमान को ले पर उह होर बेतर चोन देख रहे ने कि अगर इना तो भी चंगा उमीदवार मिले और कॉंग्रस जिस तरां दा काटो कलेश तिक्टा नू ले की है की खिचडिए क्उंगरस की सिटिंग मेंबर पार्लिमेंट थी तिक्ट कॉंगरस दा संगठन पंजाब आला कटा देगा कि दिली आले पंजाब दे कांगरस दे संगठन दी गलनू रद करके सिटिंग तकडे ने डिडे उननू टिक्टा देनगे अगर नहीं देनगे सिटिंग दिया कुछ दिया टिक्टा कट देनगे ते फिर सिटिंग ने डिडे उननू ता टिक्टा मिल जानी है ने पामे कोई होर पार्टी दे आम आदमी पार्टी दी वी सब तो पहली न इस करके आम आदमी पार्टी आपनियां टिक्टा रोकी बैठी है दूसरा ओए वी इंतजार कर रहे ने कि अकाली पाजपा गट्स जोड़ हुंदा है या नहीं हुंदा मैंनू लगदा है आम आदमी पार्टी वी चोन जापता लगण तो बाद उमीदवारे लानेगी ओ पहल सारे फैक्टर ने जिना करके टिक्टा रोकियां हुई या ने आम आदमी पार्टी ने हुन जित हुता काली पाजपाद है वो इस करके नहीं अलान कर रहे कि की गट्स जोड़ हुंदा है या नहीं हुंदा अगर गट्स जोड़ हो गया थे उलिए अनॉंसमेंट कर दो क्योंकि जदो चोन जापता ही लगया और जदो पंजाब दा शंबू बेरियर ये शंबू मोर्चा ही कह चुक्या है कि चोन जापता लगे ना लगे साड़ा मोर्चा लंबा चलूगा पंदेर साब ने कहता अजे हलातनाच अकाली पाजपा गट जोड़ तो बाद चोन अगर हो चुक्या था एलान करनेगी चोन जापते तो बाद ही होनगी दला जी प्रोग्रम दे खीर विच किसे हो खास ख़बर दे उपर वी जेकर तुसी जानकारी सांजी करना चाहू अर्जो जी उदर पगवंतमान कल हर्यानेच लोकसबा चोना दे ली आम आदमी पार्ट इंडिया गट जोडनू जिताओ अगले एक दो दिन आज और कल पगवंतमान और अर्विंद केदरीवाल पंजाब चवी अपने चोन पर चार दी शरुआत करनवाले ने और जिबे मैं पहला भी जखर कीता है पंजाब दिया टिक्ता दा एलान चोन जापते तो बाद होन द यूमीट है आज दो राज्यों में हमारी सरकार है दस हमारे राज्यसवा में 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 पांच हमारे MLA गुजरात में हैं दो हमारे MLA गोवा में हैं और आने वाले दिनों में MCD जो हमारे पास MCD दिल्ली की भी है हमारा मेयर चंडीगड में है मद्य परदेश में संग्रॉली नाम की जगह वहां मेयर है और आने वाले दिनों में 13 सीटे पंजाब से लोकसभा में आ रही है एक कुरुगशेत्र की आने वाली है और दिल्ली में जीतने वाले हैं शक्ति और बढ़ने वाली है तो ये जोश चाहिए ये जज़बा चाहिए नब्वे की नब्वे हर्याना में आपके मुँ में गुड़ शक्कर आपके मुँ में घी शक्कर मुझे कई बार पत्रकार पूछ लेते हैं कितनी सीटे आ रही हैं पंजाब में मुझे से पूछते थे जब मैं कमपेंड कर रहा था दिल्ली में जब 2020 में कमपेंड कर थे पत्रकार आ जाते कितनी सीटे आ रही हैं मैंने का जी बहुत ज़्यादा सीटे आ रही हैं मैं लोगों का मूर देख रहा हूँ, लोग नई कहानी लिखने वाले हैं, कहते हैं आपकी सर्वे में नहीं आते हैं, आमानी पार्टी सर्वे में नहीं आती हैं, मैंने कहते हैं, आमानी पार्टी हैं, हम सर्वे में नहीं आते हैं, सर्वे बर्वे में नहीं आते हैं, हम तो सी 67 out of 70 दूसरी बार दिल्ली में सत्र में से भासट और पंजाब में पहली बार पहली बार हुआ कि काली दाल बीजे पी और कॉंगरस के बिना कोई पार्टी नहीं आई 117 में से बान में तो हम सर्वे वाले नहीं हैं हम तो सरकार में आते हैं तो ये कहने के लिए आपके पास आएं कि अर्विन केजरिवाल के हाथ मजबूत करो आपके उपर इतनी मुसीबते आई दस साल के अंदर कहां थे ये लोग हमारी हर्याना की पहलवान बेटियां उनके उपर अत्याचार किये गए उनके साथ गलत काम किया गया उनके साथ छेड़ चाड़ की गई जब वो धरना प्रदर्शन करने के लिए दिल्ली गई तो उनको लाठियों से पीटा गया मैं गया था उनके पास जंतर मंतर पे उनका साथ देने के लिए आपके दस MP कहां थे तालियां बजा रहे थे जब आपकी बेटियों के साथ छेड़ चाड़ की जा रहे थे घर में बैटके पार्टी कर रहे थे तालियां बजा रहे थे जब आपकी बेटियों को छेड़ा जा रहा था अभी जब आप किसान हर्याने के पंजाब के किसान दिली जाना चाहते थे बॉर्डर के उपर उनको रोक लिया गया क्या खसूर था जी किसानों का यही तो कह रहे थे फसलों के पूरे दाम दे दो मिलने चाहे की नहीं मिलने चाहे पूरे दाम फसल के पूरे दाम मिलने चाहे नहीं मिलने चाहे किसानों को किसान कह रहे थे फसलों के पूरे दाम दे दो क्या मिला बतले में उपर से गोले छोड़ दिये उपर से चाइना के उपर गोले छोड़ने की इमत निया इनकी पाकिस्तान के उपर गोले छोड़ने की मत निया अपने किसानों के उपर गोले छोड़ दिये इन लोग चोड़े जा रहे थे रबड़ की गोलियां चोड़ रहे थे मार रहे थे लडंडे मार रहे थे वाटर कैनन मार रहे थे तो कहां थे जी आपके ये दसमपी ये तालियां बजा रहे थे बड़ा मजा रहा रहा था इनको किसानों को पीट रहे बड़ा मजा रहा था इनको बहु किसले साल किसानों की फसले बरबाद हो गई पूरे अर्याने के अंदर पूरे अर्याने के किसानों में तबाही मची हुई थी फसले बरबाद हो गई बिचारा किसान लुट गया ब्याज वो कर जा लेके तो बिचारा फसल उगाता है उसका ब्याज उपर से देना पड़ता है चारों तरफ किसान कहरे थे थे भी हमको मुआफ़जा दे दो, मुआफ़जा दे दो किसे को मुआफ़जा नहीं दिया कुछतर सरकार ने कहां थे तब ये दसों के दस MP किसी ने वाज नहीं उठाई है आप लोगों की जब बेरोजगारी हुआ को को पुलिस वाले दोड़ा दोड़ा के पीट रहे थे, डंडे मार रहे थे, बेरुजगारी हुआ नौकरी मांग रहे थे, सड़कों के ओपर कहा थे आपके दस के दस MP, तालियां बजा रहे थे बेरुजगारी पे, आपके बेरुजगारी का मजाक उड़ा रहे थे, और हद तो युद हो जाए तो सारी दुनिया के देश अपने नागिरिकों को वहां से निकालते हैं इन्होंने खटर सरकारे बेरोजगार युउकों को हरयाने के बेरोजगार युउकों को बेकू हमाना के और युक्रेन भेजदे Опरने के लिए और मैं वीडियो देखता हूं कई लोग कहते हैं मम्मी पापा मेरे को वापस बुला लो मैं फस गया यहां पर कहां थे यह दस के दस एंपी इस बार गलती मत कर देना बाई साथ यह इस चक्कर में मत पड़ जाना हमने तो प्रधानमंत्री बनाना प्रधानमंत्री बाकी बना लें इसे दर आल मैंनों यानि के हर्जोत कौन देऊ जाज़त तानवाद बहुत बहुत तानवाद जी